Hello दोस्तों, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो आज की वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं BA-4SEMESTER के लिए टॉप इंपॉर्टेंट एमसीक्यू, जो कि यूनिट वाइज हम इस सीरीज को चलाने वाले हैं। तो यूनिट फर्स्ट में जितने भी थिंकर्स आते हैं उन थिंकर्स से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनते हैं वो वो क्वेश्चन हम इस सीरीज़ में कंप्लीट कराने वाले हैं, डिस्कस कराने वाले हैं। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि देखो अभी बहुत सारे बच्चों ने हमें पर्सनली या डीएम, Instagram पर डीएम करके हमें मैसेजेस करते हैं कि 15 अप्रैल से एग्जाम स्टार्ट है। अब हम ये नहीं कह रहे कि MSU के स्टार्ट है या CCSU के स्टार्ट है, लेकिन बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटी है जहां पर 15 अप्रैल से डेट शीट मतलब, आ, मतलब जो डेट है ना वो आ चुकी है, भाई एग्जामिनेशन फॉर्म फिल किए जा रहे हैं। तो ऐसे चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये सीरीज़ स्टार्ट की ताकि आपके जो एमसीक्यू सीरीज़ वाली जो आपकी, आ, जो आपकी तैयारी है वो स्ट्रॉन्ग बन सके, ठीक है। और बाकी आज हमारे 40,000 सब्सक्राइबर हमने अपने चैनल पर कंप्लीट करने, तो thank you so much for all subscribers for 40K। तो मतलब अब इस ये जो छोटी सी अचीवमेंट है इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी हंड्रेड के तक पहुंचने में हमें अब ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है, क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट हमेशा हमें हमारे साथ बना रहेगा। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए अब क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ से लेते हैं, और सबसे ख़ास बात मैं इस सीरीज़ की आपको बताने वाली हूँ कि जो ये सीरीज़ है ना, ये हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में हमने ये अवेलेबल कराई है, ताकि दोनों ही लैंग्वेज के जो स्टूडेंट है, किसी को इंग्लिश में अटेंड करनी है, हिंदी में अटेंड करनी है, तो दोनों ही लैंग्वेज के स्टूडेंट इसको देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि ह्यूमैनिटी में देखो या किसी भी कोर्सेज में दोनों मीडियम के स्टूडेंट होते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखिए कि यूनानी राजनीतिक चिंतक चिंतन था, ग्रीक PoliticalThought वाज। तो ये जो लैंग्वेज का बताया ना मैंने, लैंग्वेज के नाम पर एक कमेंट में एक लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या बताया कि यूनानी राजनीतिक चिंतक था। तो सबसे पहले यूनानी जो राजनीतिक चिंतक थे वो मतलब किस तरीके की आइडियोलॉजी रखते थे कि ग्रीक PoliticalThought, वो जो ग्रीक PoliticalThought था वो बेसिकली किस तरीके का था। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे थे, ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, विवेकवादी यानी कि रैशनलिस्ट। दूसरा क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि राजनीतिक चिंतन का आविष्कार किया, इन्वेंटेड PoliticalThought किसने किया था। ऑप्शन यहाँ पे बी सही हो जाएगा, यूनानियों ने यानी कि ग्रीक। तो ये जो स्टार्टिंग थी, ये जो स्टैब्लिशमेंट था राजनीतिक चिंतक का, पॉलिटिकल थिंकर्स का, इसकी स्टार्टिंग यूनानियों ने की थी यानी कि ग्रीक ने की थी। तीसरा क्वेश्चन देखिए, यूनान में राजनीतिक दर्शन के युग का प्रारंभ हुआ, यानी कि कौन सी वो सेंचुरीज थी जहां पर पॉलिटिकल जो थॉट रहे हैं, जो पॉलिटिकल फिलोसफी रही है, the era of political philosophy began in Greece, तो वो कब था। तो ऑप्शन इसका ये सही हो जाएगा फिफ्टी ये फिफ्थ सेंचुरीज, ठीक है। यहाँ तक क्लियर आउट हुआ। अब आपको क्लियर आउट मैं कर देना चाहती हूँ कि हर एक वीडियो में जो भी एमसीक्यूज होंगे, चाहे वो 15 हो, 20 हो, 30 हो, 50 हो, वो एक पूरी यूनिट को कवर करेंगे, ठीक है। इसी बात पे फटाफट से एक लाइक कर दो और शेयर कर दो जितने भी आपके फ्रेंड सर्कल है, आप चाहते हो कि भाई आपकी भी हेल्प हो और उसी के साथ साथ आप थोड़ा सा पुण्य कमा लो तो उसको शेयर कर दिया करो, ठीक है, वीडियो को शेयर कर दिया करो ताकि आपको पुण्य मिल सके। पुण्य आज के जीवन में बहुत ज़्यादा काम आता है, ठीक है। पैसा तो सभी कमा लेते हैं, पुण्य कमाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, जहाँ पर हम आज के जो मनुष्य हैं वो ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि एपिक्यूरी एपिक्यूरियंस के दर्शन में दार्शनिक ज्ञान को स्थान दिया गया है, यानी कि philosophical knowledge has been given place in the philosophy of Epicureans. तो ये एक विचारधारा है, तो उन्होंने पूछा है कि जो दार्शनिक ज्ञान है, जो फिलोसॉफिकल जो नॉलेज है, उसको कहाँ, मतलब कौन से स्थान पर रखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, यानी कि प्रथम, फर्स्ट, सुप्रीम, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एपिक्यूरस का जन्म कहाँ हुआ था, व्हेन वा when were the Epicureans born. तो यहाँ पर ऑप्शन इसका मतलब कब हुआ था, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, 342 बीसी, यानी कि ईस्वी पूर्वी में, 342 ईस्वी पूर्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि एपिक्यूरस ने अपने संप्रदाय की स्थापना की थी, तो कब की थी, when did the Epicureans establish their sect. तो अपने आप को मतलब जो उनका संप्रदाय था, जो उनकी कम्युनिटी थी, वो कब एस्टैब्लिश की थी, तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, 306, ठीक है। अब ये मत कहना है कि मैम एपिक्यूरस का जन्म तो 342 में हुआ था और एस्टैब्लिश इन्होंने 306 में की थी, सो यहाँ पर आपको चलता है बीसी उल्टा चलता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलता है आपका प्लेटो से रिलेटेड ये सारे क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपने प्लेटो की बायोग्राफी पढ़ी है, जो कि हमने ऑलरेडी ये लेक्चर्स हम ऑलरेडी ले चुके हैं, नहीं देखा तो जाकर के देख लेना, मैं वीडियो के एंड में उस प्लेलिस्ट को शो कर दूंगी, ठीक है, ज़रूर चेक करना क्योंकि प्लेटो को पढ़ना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। वहाँ से क्वेश्चन 101% पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन है कि अफलातून का जन्म कहाँ हुआ था। अब मैं पूछूँ अफलातून कौन था, तो आप बड़े आसान तरीके से बता सकते हो, प्लेटो को ही अफलातून बोला जाता था, ठीक है। तो अफलातून का जन्म कहाँ हुआ था, वेयर वाज अफलातून बॉर्न, तो ऑप्शन ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, एथेंस। तो प्लेटो का जन्म एथेंस में हुआ था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य की असीम शक्तियों का समर्थन करते थे, supported the unlimited power of the state. तो मतलब भाई जो राज्य थी उसकी जो असीम शक्तियाँ थी, भाई राज्य का मतलब टारगेट ही बहुत ज़्यादा मतलब पावर को अचीव करना, पावर को इंक्रीज करना था, तो सबसे सपोर्ट कौन करता था, तो ऑप्शन का बी सही हो जाएगा, पेरिक्लीज और बार्कर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेटो की कृति कृति का नाम क्या था, कि what is the name of the Plato work. तो मुझे ही नहीं लगता इस क्वेश्चन को, भाई अगर आपने बायोग्राफी पढ़ी है ना तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पर ऑप्शन का ये सही हो जाएगा रिपब्लिक। तो सबसे ज़्यादा फेमस जो प्लेटो की कृति है, जो वर्क है, वो है रिपब्लिक, जो उनके ग्रंथ के तरीके मतलब तरह माना जाता है, बुक्स है, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा फेमस है, वर्ल्ड फेमस, सबसे ज़्यादा मतलब पूरे संसार में जो फेमस है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि प्लेटो की जो पुस्तक है रिपब्लिक, उसको कहा क्या जाता है, क्या वो एक धार्मिक ग्रंथ है, यानी कि क्या वो रिलीजन्स टेक्स्ट है, या पॉलिटिकल टेक्स्ट है, या सोशल टेक्स्ट है, या इकोनॉमिक टेक्स्ट। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सामाजिक ग्रंथ, यानी कि सोशल टेक्स्ट। अब सोशल के अंतर्गत ही सारी चीज़ें आती हैं कि भाई एक सोसाइटी में राजा को किस तरीके से रहना चाहिए या राजा का बिहेव कैसा होना चाहिए और उसे स्टेट को स्टेट को जो ग्रोथ होती है वो कैसे करनी चाहिए, वेलफेयर स्टेट को कैसे क्रिएट करना चाहिए। तो जब रिपब्लिक की बात आती है तो रिपब्लिक में ऑल ओवर सारी चीज़ें इन, इन्होंने इसमें इंक्लूड की हुई है, ठीक है। एक स्टेट से लेकर के स्टेट रूलर तक की बात करें या स्टेट में जो भी लोग रह रहे हैं उनकी बात करें या पॉपुलेशन की बात करें एक्सेट्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रिपब्लिक पुस्तक को कहा जाता है। अब यहाँ पर भाई एक तो है कि ये किस टाइप का ग्रंथ है, अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि ये जो रिपब्लिक बुक है कि what is a Republic book called, कि इस रिपब्लिक बुक बुक को इसके अलावा भी किस तरीके से जाना जाता है। तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, कंसर्निंग जस्टिस, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्लेटो की साम्यवादी व्यवस्था किस वर्ग के लिए है, for which classes is Plato communist system. So basically ये जो साम्यवादी व्यवस्था है ये किस किस वर्ग के लिए है, तो यहाँ पर सैनिक और शासक दोनों वर्गों के लिए इन्होंने ये इंपॉर्टेंस इसकी बताई है। तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, ए और बी दोनों। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी प्लेटो के नाम सिद्धांत की विशेषता नहीं है, नेम थ्योरीज की विशेषता नहीं है। तो मॉरल प्रिंसिपल भी इसमें इंक्लूडेड आता है, बाकी फिलोसफिकल रूल की बात करें या प्रिंसिपल ऑफ जॉब स्पेशलाइजेशन की बात करें, ये सब इससे रिलेट करते हैं। बट जो न्याय कृत्रिम है कि भाई जो जस्टिस is artificial, भाई इसको वो सपोर्ट नहीं करते, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्लेटो के गुरु का नाम था, who was teacher of Plato. तो ये क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं because जब आप वेस्टर्न थिंकर को पढ़ते हैं तो आपको पता होना चाहिए कौन किसका गुरु था, कौन किसका शिष्य था। ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, सुकरात यानी कि सोक्रेटिस। इंग्लिश में इसको सोक्रेटिस बोला जाता है, हिंदी में सुकरात लिखा जाता है, ठीक है। और इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि प्लेटो के साम्यवाद का सिद्धांत है। अब जो ये कम, कम्युनिज्म जो उनकी थ्योरी है कि Plato's theory of communism is किससे रिलेटेड है, तो ये कुलीन तंत्रात्मक यानी कि एलिट सिस्टम, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि शक्तिशाली का हित साधन ही न्याय है, कथन किसका है, स्टेटमेंट किसका है, whose statement is that justice is the means to the benefits of the powerful. Option इसका ए सही हो जाएगा, थ्रेसीमेकस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कि अरस्तु का जन्म हुआ था, व्हेन वाज अरिस्टोटल बॉर्न, तो यहाँ पे ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, तीन सौ चौरासी ईसा पूर्व यानी कि थ्री एट्टी फोर बीसी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बुद्धिमानों का गुरु किसे माना जाता है, who is a consider the teacher of the wise. So option option इसका बी सही हो जाएगा, अरिस्टोटल को। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक कौन था, who was the first political scientist, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, अरस्तु, ठीक है। कि अरिस्टोटल को लेकर के बहुत सारे क्वेश्चंस हैं एंड अरिस्टोटल की जब आप बायोग्राफी पढ़ते हो तो आपको देखने को मिलता है स्टडी में कि अरस्तु बाकी जो फिलोसफर रहे उनके कंपैरिजन में काफ़ी इंटेलिजेंट, काफ़ी वाइज पर्सन रहा है, उनकी पर्सनैलिटी काफ़ी इफेक्टिव रही है। और सिकंदर जैसे महान शासक भी उनके शिष्य रहे हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि राजनीति शास्त्र का पितामह किसे कहा जाता है, तो ये भी कौन है? अरस्तु। तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा कि who is a called the father of politics, Aristotle, ठीक है। सबसे बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज इसमें हो जाते हैं, क्योंकि जो आप सब्जेक्ट पढ़ते हो तो भाई उनके फादर के नाम तो आपको पता होनी चाहिए कि उनके फादर कौन है, उसको बनाया किसने था। तो सबसे बड़े जो सबसे पहले पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं जिन्होंने PoliticalScience को एक साइंस की तरह माना है, साइंस की तरह उनको यूज़ करने के लिए मतलब सपोर्ट दिया, समर्थन किया है कि PoliticalScience is a science ना कि आर्ट, ठीक है। तो वो अरिस्टोटल रहे हैं। साथ साथ में अगर उनकी बात करें कि भाई जो राजनीति शास्त्र के जो फादर हैं, मतलब जो ये PoliticalScience है इसके पिता क्या कौन कहे जाते हैं, तो वो भी अरिस्टोटल ही हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चरम एकता का अर्थ विनाश किसने माना है, कि who is consider extreme unity to mean destructions. कहने का मतलब इसके सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊं कि जो एक्सट्रीम में होता है ना उसका अर्थ होता है विनाश। तो किसी भी चीज़ की अति दुर्गति होती है, अगर मैं सही तरीके जो नॉर्मली हम अपनी लैंग्वेज में बात भी करते हैं, आपने सुना भी होगा कि किसी भी चीज़ की जो अति होती है उसका मतलब क्या होता है, बस उनका विनाश ही होता है। तो अति यानी कि एक्सट्रीम में कुछ नहीं होना चाहिए, वो कभी भी प्रॉफिटेबल होती ही नहीं है। तो ये किसने कहा, ये अरस्तु ने कहा, यानी कि अरिस्टोटल। तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाइसीमा विद्यापीठ की स्थापना किसने की थी, कि who founded Lyceum Vidyapeeth, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, अरिस्टोटल। किसके पिता सिकंदर के दादा दरबार में राजवेद थे, तो whose father was a royal physician in the court of Alexander grandfather, ठीक है। तो वो भी कौन थे, अरस्तु। तो अरस्तु के दादाजी थे जो राजवेद थे, यानी कि रॉयल फिजिशियन थे। और जब आप इसकी बायोग्राफी पढ़ते हो तो आपको पता होना चाहिए कि अरिस्टोटल स्टार्टिंग में वो आ, मतलब जिनको भाई जूलॉजी का भी पिता कहा जाता है, ठीक है, वो आ, मतलब मेडिकल लाइन में भी थे, बट वही है कि धीरे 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 उनका इंटरेस्ट जो था वो पॉलिटिकल थिंकर्स या चिंतन में चला गया, इस रिसर्च में चला गया, तो उन्होंने लाइन चेंज कर दी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि राजनीति को स्वतंत्र विज्ञान का स्वरूप किसने प्रदान किया, कि who gave politics the form of form of an independent science, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, अरस्तु। मात्र एक ऐसे फिलोसफर जिन्होंने PoliticalScience को एक इंडिपेंडेंट साइंस की तरह माना, ठीक है, यानी कि उसको एक ये जो अवार्ड है, अवार्ड हम कह सकते हैं, स्ट्रक्चर्स हम कह सकते हैं, वो प्रदान किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बुद्धिमानों का गुरु अरस्तु को किसने कहा, कि who called Aristotle the teacher of the wise, ये किसने कहा। अब हम पहले क्वेश्चन तो पढ़ करके आ चुके हैं कि बुद्धिमानों का गुरु अरिस्टोटल को बोला जाता है, बट ये स्टेटमेंट किसने दिया, तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, दांते ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है, ये कथन किसका है? Who statement that man is a political animals, तो ऑप्शन इसका ये सही हो जाएगा अरिस्टोटल। तो अरिस्टोटल कहता है कि जो मनुष्य है वो एक राजनीतिक प्राणी है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकादमी का विभाग अरस्तु को किसने कहा? Department of academy who said Aristotle, तो किसने कहा? तो ये भी दांते नहीं कहा, ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिकंदर का गुरु था, who was Alexander's teacher, तो वो भी अरस्तु ही थे, ठीक है, ऑप्शन इसका ही सही हो जाएगा अरिस्टोटल। तो सिकंदर के बारे में तो आपको सभी को पता है, इसके लिए कहावत बहुत ज़्यादा फेमस है कि सिकंदर के घोड़े सात समुद्र का पानी पीते थे। कहने का मतलब ये है, अ, कि भाई वो पूरे वर्ल्ड पर अपना साम्राज्य स्टैब्लिश करने वाला पहला ऐसा सम्राट, सम्राट रहा था, ठीक है। उसने लगभग लगभग पूरे संसार पर ही अपना रूलर स्टैब्लिश कर, कर लिया था, अपना शा-, वो शासक बन गया था, बहुत ज़्यादा पावरफुल, अ, एक रूलर रहा था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो उनके अब आप सोच के देखो उनके जो गुरु थे वो अरिस्टोटल, तो वो कितने वाइज पर्सन होंगे, वो कितनी, वो कितनी खास पर्सनैलिटी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि अरस्तु की प्रमुख रचना, what was Aristotle's main work, जो सबसे ज़्यादा, अ, फेमस है, तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, पॉलिटिक्स, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अरस्तु के अनुसार आदर्श राज्य में जनसंख्या होनी चाहिए, कि according to the Aristotle what should be the population is an ideal state, कि भाई जो आइडियल स्टेट होते हैं, जो आदर्श राज्य होते हैं बेसिकली, उसमें उनकी पॉपुलेशन कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पर ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। तो यहाँ पर अरिस्टोटल क्या कहते हैं कि उनकी पॉपुलेशन ना अधिक होनी चाहिए ना कम होनी चाहिए, एक बैलेंस में बनी रहनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ तक कि जितने भी हमने क्वेश्चन डिस्कस किया है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको इग्नोर नहीं करना है। बार-बार एक एक वीडियो को बार-बार देखते रहो तो आपके जो क्वेश्चन है ना वो पक्के हो जाएंगे। और जब क्वेश्चन को आप दस बार देख लोगे ना, मतलब ये जो क्वेश्चन है ना लगभग ये थर्टी के आसपास हो चुके हैं, ये जितने भी क्वेश्चन मैंने कराए आपने दो तीन बार देख ली वीडियो, तो लग भाई आप समझ लो कि यूनिट वाइज आपको बहुत पक्के क्वेश्चन हो जाएंगे। और हमने ये इसीलिए स्टार्ट किए थे कि यूनिट वाइज कराएंगे तो ज़्यादा, अ, सही तरीके से हो पाएगा, क्योंकि एक साथ अगर मैंने सौ, अ, क्वेश्चन करा दिए तो फिर वो एक एक साथ आप सौ क्वेश्चन देख रहे हो, समझ में कुछ आ नहीं रहा है, फटाफट से देखो तो वन टू वन भी नहीं हो सकता है ना। तो ऐसी अब ये फिलोसफी है, इसमें आपको कंसेप्चुअली चीज़ें क्लियर आउट होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, तो उसके लिए जो हमारे लेक्चर्स हैं उनको अटेंड ज़रूर कर लेना। हाँ, लास्ट के एक या दो लेक्चर्स अभी पेंडिंग हैं, उनको हम एक दो दिन में करा देंगे, बट इस सीरीज़ को अटेंड ज़रूर करना। और कोई भी ऐसा क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लेना, आने वाले नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। डिस्क्रिप्शन में कुछ सोशल मीडिया हैंडल से जाकर के फॉलो कर लेना, Instagram को फॉलो कर लेना, और सीधे, आ, क्योंकि वहाँ भी हम अपडेट वगैरह डालते रहते हैं, छोटी-छोटी जो रील्स हैं इनके जरिए आपको अवेयर करते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। ये रिपब्लिक।